यूपी के सबसे बड़े सियासी घराने में मचा घमासान शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। गुरुवार को मुलाइम सिंग यादव के कुनबे की लड़ाई सड़क पर भी देखने को मिली। जब समाजवादी पार्टी से अलग होकर समाजवादी सेकलर मोर्चा के कारे करता अखिलेश समर्थक से ही उलज पड़े। हद तो तब हो गई जब चाचा श्विपाल यादव के समर्थकों ने सरयाम भतीजे अखिलेश के समर्थक को कार से खीच कर जम कर धुनाई कर डाली। जैसे तैसे किसी तरह एक मेडिकल स्टोर में छुप कर अखिलेश के समर्थक ने अपनी जान बचाई। ये पूरा मामला यूपी के जहासी का है जब समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं का काफिला यहां से गुजर रहा था। तब ही काफिले के बीच में अखिलेश यादव के समर्थक की गारी भी घुज गई। उसकी गारी पर समाजवादी पार्टी का स्टिकर लगा हुआ था इसते शिवपाल समर्थकों का गुस्सा भड़क उठा और इन लोगों ने रास्ते में ही अपने काफिले को रोक कर अखिलेश के समर्थक की कार पर हमला कर दिया और उसे कार से खीच कर जम कर धुलाई करना श ध्यक्ष बन गए थे जिसके बाद मुलायम परिवार दो धड़ों में बढ़ गया यही नहीं चाचा भतीजे के बीच की तलखी भी कई बार सारजुनिक मंचों पर देखने को मिली अभी हाल ही में शिवपाल यादव ने समाजवादी पार्टी से अलग होकर अपनी नई प पार्टी बनाई है मुलायम परिवार की छोटी बहुआ पढ़ना भी चाचा शिवपाल के साथ मंच शेयर करते हुए दिखाई दी हैं इन तस्वीरों के कई तरह के माईने निकाले जा रहे हैं लेकिन शायद ही किसी ने सोचा होगा कि समाजवादी कुन्बे में मची कलहा इस तरह सडक पर भी देखने को मिलेगी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ